RIDVI Gardening & Pets में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, मैं अपने सेकंड सेटअप में आया था। आज मेरी छुट्टी थी तो मैंने कहा पानी डाल देता हूँ प्लांट में, तो प्लांट में पानी देने आया था। और यहाँ पे मेरे कुछ ग्राफ्टेड प्लांट भी रखे हुए हैं और कुछ सीड ग्रोन भी है और कुछ अरेबिकम भी है, तो उनमें फ्लावरिंग हो रही है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि किस टाइप से कौन-कौन से कलर अभी फ्लावरिंग हुई हो रही है। तो एक एक करके मैं आपको दिखाता हूँ। कुछ सीड ग्रोन है जिनमें भी फ्लावरिंग अभी होने की है, स्टार्ट हो रही है, बड बन रहा है उनमें। और तो चलिए वो दिखाता हूँ आपको। तो और एक लास्ट में एक मैं अरेबिकम भी दिखाऊंगा कि उसमें कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों, जैसे कि आप ये देखिए, एक ये कलर है, ये मेरे ख्याल से रेड कलर में है और अभी ये ओपन होने का है। और एक ये हमारा शेड में है, ये देखिए ये शेड में है, ये कलर भी हमारा भी खिलने का है। और जैसे कि आप ये किया वाला देख पा रहे हैं, ये मेरा सीड ग्रोन है। जैसे कि आप ये देख पा रहे हैं, ये प्लांट मेरा सीड ग्रोन है, इसमें भी बड बनी है। और ये मुझे लग रहा है कि अपना जो नॉर्मल कलर होता है ओबिसम का, वो कलर होगा। और एक ये कलर है, और इस कलर में ये क्या है, सही से खिल नहीं पाता है ये कलर। देखिए ये इंडिका ग्लेस टाइप में कुछ कलर में है, शायद धूप के कारण शायद कलर समझ में नहीं आ रहा होगा आप लोगों को। तो दोस्तों की मैं उन लोगों से निवेदन करना चाहता हूं कि जो मेरा भी वीडियो देख रहे हैं और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। एक ये देखिए दोस्तों, ये ख़राब हो गई है यहाँ से, और बर्ड अभी काफ़ी अच्छे आए हुए हैं इसमें भी। और ये इंडिका ग्लेज ही है मेरे ख्याल से, एक इंडिका ग्लेज का और एक और मैं आपको दिखाऊंगा अभी, उसमें भी फ्लावरिंग आ रही है। एक इंडिका ग्लेस का ये भी है दोस्तों, इसका भी अभी ओपन हुआ नहीं है। और इसमें, इसमें और उसमें थोड़ा सा अंतर है, हो सकता है कि अभी ये ओपन नहीं हुआ इसलिए थोड़ा सा अंतर है। इसमें थोड़ा सा डार्क ब्लू आ रहा है, इसमें लाइट ब्लू आ रहा है। धूप के कारण शायद आपको कलर समझ में नहीं आ रहा होगा। और दोस्तों एक कलर देखिए, ये मेरा अभी ही खिला है, ये मेरे ख्याल से कल, कल परसों के दिन देखा था तो ओपन हुआ नहीं था, कल मैं आया नहीं और आज देखा हूँ, देख रहा हूँ तो ये ओपन हो गया। और एक ये सिंगल पेटल तो आप देख, देखे हैं दोस्तों, ये मैंने दो तीन वीडियो में मैंने दिया हूँ। इसके मेरे पास यहाँ पे दो प्लांट हैं। और ये इसमें कुछ देखिए यहाँ पे, जैसे कि आप ये देख पा रहे हैं, तो शायद ये नेचर से जो है पॉलिनेट भी हो गया है। अब ये देखते हैं कि ये इसमें सीड पॉट बनता है या नहीं बनता, वो अपन बाद में मैं बताऊंगा। कभी सीड पॉट बना तो बनेगा तो मैं आपको बताऊंगा। और जैस-, जैसे कि आप एक ये वाला प्लांट देख पा रहे हैं दोस्तों, देखिए एक ये वाला प्लांट जो आप देख पा रहे हैं, ये मेरा सीड ग्रोन है और इसमें भी बड बन गई है। और मुझे ये लगता है कि ये भी हमारा जो नॉर्मल कलर का जो होता है वही है। ये देख पा रहे हैं आप, ये प्लांट है वो। धूप के कारण शायद थोड़ा सा सही समझ में नहीं आ रहा होगा। और एक सीड एक सीड ग्रोन मेरा ये भी है दोस्तों, ये देखिए, ये ये सीड ग्रोन है ये मेरा, इसमें भी फ्लावरिंग आ रही है। और संभवतः मुझे लग रहा है कि ये नॉर्मल कलर का ही ओबिसम होगा हमारा, जो हमारा पिंक कलर में होता है वही होगा ये हमारे सीड ग्रोन। और एक ये सीड ग्रोन है ये भी है, तो पर इसका फ्लावरिंग थोड़ी सी डैमेज हो गई है यहाँ पे। ये देखिए, जैसे कि आप ये देख पा रहे हैं, ये सूख गई है। चलिए कोई दिक्कत नहीं है, आ जाएगी। और एक मेरा एक और रोज़ी का एक कलर और दिखाता हूँ आपको, थोड़ा सा हाइट कम है उसकी। ये देखिए, ये हमारा ऑरेंज है। धूप के कारण अभी थोड़ा सा कलर थोड़ा सा आपको सही समझ में नहीं आ रहा होगा, पर ठीक है, बहुत बढ़िया कलर है और शेड भी अच्छा है और रोज़ी वैरायटी का है। और एक ये पुराना इसका एक फ्लावर, ये देखिए, adenium के फ्लावर तो बिल्कुल गुलाब के जैसे ही दिखते हैं, जैसे कि आप लोग को मालूम है। और एक ये हमारा तो आपने देख चुके हैं। और हमारा एक ये जो है अरोरा है, और अभी ये ओपन होने का है। तो ये हमारे ओबिसम में थे दोस्तों। चलिए एक दो प्लांट में अपना अरेबिकम का भी दिखाता हूँ जिसमें फ्लावरिंग बड बन रही है। देखिए दोस्तों, एक ये हमारा अरेबिकम का है, इसमें फ्लावर बड बन रही है। अभी सिर्फ एक ही ब्रांच में बनी है इसकी। ये हमारा किंग कॉन्ग का इंटू वो है ईवी, इसमें भी बढ़िया अभी हो सकता है कि अभी फ्लावरिंग हमको मिलेगी। और बाकी तो मुझे बाकी में दिख नहीं रहे हैं। एक हमारा एक ये प्लांट है अरेबिकम का, इसमें भी फ्लावर बड बढ़िया आई है। इसकी दो ब्रांचों में हमारे फ्लावर बड आई है। और एक संभवतः इसमें भी फ्लावर बड बन रहा है, तो इसमें भी हमारे दो ब्रांचों में फ्लावर बड दिख रही हैं। और एक ईबीए है, इसमें भी फ्लावर बड दिख रही है, इसमें भी दो ब्रांचों में। और ये दोस्तों अरेबिकम के मेरे जो प्लांट है ये फर्स्ट टाइम फ्लावरिंग कर रहे हैं। अभी मैं अभी तक मेरे पास जो अरेबिकम में थे उसमें फ्लावरिंग हुई नहीं थी, तो अभी होने वाली, तो मैं फर्स्ट टाइम इनको एंजॉय करूँगा। और अभी किसी प्रकार का मैं कुछ करूँगा नहीं, क्योंकि ये मेरे बहुत अभी एज में छोटे हैं, डेढ़ साल लगभग, हाँ एक साल डेढ़ साल के प्लांट हैं ये मेरे। और एक एक मैंने अरेबिकम का एक प्लांट मैंने अलग से निकाला हूँ दोस्तों, उसमें थोड़ा सा कुछ मुझे प्रॉब्लम समझ में आ रही थी, तो मैं उसे निकाल के बाहर करूँगा।
तो दोस्तों ये है ईवी का है और ये थोड़ा सा इसका कोडेक्स ये देखिए, जैसे कि आप मैं दबा रहा हूँ तो आपको समझ में आ रहा होगा ये सॉफ्ट हो रहा है। तो मैं इसे निकाल के चेक करूंगा कि क्या प्रॉब्लम है इसमें, रॉटिंग वगैरह का कुछ इशू तो नहीं है, क्या डिहाइड्रेशन वगैरह कुछ हो गया प्लांट को। मैं इसे ओपन करके इसको चार पाँच दिन बाद में इसको रिपोर्टिंग करूंगा। और बस इतना सा ही दोस्तों ये मेरे सेकंड सेटअप में। और तो यहाँ के फ्लावरिंग कैसे लगे थोड़ा सा ये ज़रूर बताइएगा। और जो मेरा सीड ग्रोन है उसमें नॉर्मली कलर निकलेंगे या दूसरे कलर निकलेंगे, ये भी थोड़ा सा कमेंट करके मुझे बताइएगा। तो चलिए दोस्तों।